गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज सुबह सुबह एक बहुत अच्छा प्रश्न था, तो मुझे लगा कि ये एक ऐसा प्रश्न है जिसका सही से जो है वो उत्तर दिया जाना एक बहुत ज़रूरी है। और वो प्रश्न ये था कि किसी ने मुझे भेजा कि सखा जी, दुनिया में सभी बुद्धपुरुष जो होते हैं वो इतने तार्किक कैसे होते हैं और क्यों होते हैं? चाहे वो नानक जैसा सौम्य हो, चाहे मीरा जैसी भक्त हो, जितने भी जगत के बुद्धपुरुष देखे हैं वो सभी बहुत तार्किक होते हैं। तो आखिर इस तर्क का सत्य से क्या लेना देना है? क्या तर्कों से सत्य पाया जाता है या फिर सत्य पाने के बाद तर्क आ जाते हैं? तो ये एक चीज़ है जिसका जवाब मिलता नहीं। थोड़ा सा इस चीज़ को समझने जैसा है। पहली बात तो ये है कि अगर हम परमात्मा की बात करें और सत्य की बात करें तो ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे हम जो हैं वो किसी तरीके से पा सकें। असल में हमने इसको एक ऐसा समझ लिया है कि एक मंजिल है, एक ऐसी जगह है जहाँ पे हम किसी चीज़ से पहुँच सकते हैं। हमने हमने ज्ञान को मार्ग समझ लिया, हमने भक्ति को मार्ग समझ लिया। ये असल में बातें नहीं हैं, ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि परमात्मा कोई मंजिल नहीं है। ये तो ऐसा है जैसे कि तुम्हारा स्वभाव। अब जैसे तुम कुछ भी करना चाहते हो, मैं कहता हूं वो तुम्हारा स्वभाव है, तुम्हारे अंदर से जिस चीज को भी करके आनंद मिलता हो। अब कई बार लोग जब ऐसे मैं कहता हूं जो भी करो तो कुछ लोग कहेंगे जो हत्या कर रहे हैं वो भी, अगर किसी को हत्या में आनंद मिलता है तो निश्चित मैं कहूंगा हत्या उसका स्वभाव है, वो एक योद्धा है, उसे युद्ध लड़ने चाहिए। लेकिन हत्या में आनंद नहीं मिलता। आपको जीवन के और बहुत से काम हैं जिसे करने में आनंद मिलता है, जिसे करके आपको अपने होने का एहसास होता है। तो ऐसे जो कार्य होते हैं और आप उन्हें करना चाहते हैं, तो सबसे बड़ी रुकावट होती है इस संसार में रहते हुए संसार, इस संसार की सोच, वो आपको उस काम को करने नहीं देती, उस काम को करने के लिए तरह तरह की रुकावटें डालती। लेकिन ये रुकावटें डालने से पहले, सबसे पहले वो आपके दिमाग में तर्कों से रुकावट डालते हैं। वो अपने तर्कों के माध्यम से आपको गलत सिद्ध करते हैं और कहते हैं कि आप ये ना करो। तो आपको अपने तर्कों को मजबूत करना पड़ता है।
जो आदमी धर्म की राह पे या अपने जीवन को जीने की राह पे आगे चलेगा, अगर उसके तर्क मजबूत नहीं है तो कुछ दिनों बाद चलने के बाद वो थक के बैठ जाएगा। थकान उसके कर्मों से नहीं आती, थकान आती है दुनिया के बार बार इंटरफेरेंस करने से। जैसे कि मैं ओशो कुंभ करा रहा हूं तो इस ओशो कुंभ को कराना मेरा आनंद है, लेकिन इसको आनंद को व्यवधान डालने के लिए सैकड़ों लोग अपने तरीके से प्रयास करते रहते हैं। तो अगर मैं उनकी तरफ थोड़ा ध्यान दूं और थक जाऊंगा, बैठ जाऊंगा, लेकिन मैं उस तरफ ध्यान नहीं देता, इसलिए निरंतर वो यात्रा जारी है, हर तरीके की पीड़ा के बाद भी जारी रहती है। तो उसी प्रकार सत्य अगर सही अर्थों में समझें तो सत्य एक ऐसी ऐसी स्थिति है जैसे नारियल को अपने अंदर का सॉफ्टनेस बचाने के लिए ऊपर से सख्त खोल चढ़ाना पड़ता है, उसी तरीके से धर्म की राह पे निकले हर व्यक्ति को तर्कों के माध्यम से लोगों के आने वाले जो शाब्दिक बाण हैं उनसे डिफेंस के लिए एक खोल तैयार करना पड़ता है। अगर वो तैयार ना करे तो जल्द ही गोले के अंदर का जो सॉफ्टनेस है अगर कवर ना हो तो वो चली जाएगी, खो जाएगी, वो खुद भी सख्त हो जाएगा। तो जो तर्कों का निर्माण होता है, तो तर्कों का निर्माण होता है हमारे अपने जो हम जीना चाहते हैं उसको जीने की प्रेरणा हमारे अंदर से बनी रहे इसके लिए। और जो व्यक्ति जितनी सच्चाई के साथ अपने अंदर के जो उसके आनंद हैं उसको जीने का प्रयास करता है, तो ये खूबी है कि अगर आपको ये लगा कि आपका आनंद सच्चा है, आपको पक्का मस्ती है इसमें, तो आप उसको बचाने के लिए तर्कों का निर्माण भी कर लेंगे। इसके लिए किसी शास्त्र को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरीके के शास्त्र को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तर्कों को सीखने के लिए आपको अपने आनंद की खबर होनी चाहिए और आपको ये पता होना चाहिए कि मैं सही हूं। कई बार क्या होता है कि हमारा आनंद जो है बाहर के लोगों पे डिपेंड होता है। जैसे कोई कहे, माँ बाप कहें कि बेटा तुम ये पढ़ लिख के बन जाओगे तो बहुत अच्छा होगा, तो कई बार बच्चे वो ये निर्माण कर लेते हैं कि हाँ हम यही करेंगे तभी अच्छा है, और वो उसमें लग जाते हैं। तो वो उनका जो आनंद होता ही नहीं, वो आनंद दूसरों का दिया हुआ आनंद है। अभी मैं यहाँ पे एक बच्चा मेरे साथ घूम रहा था, बातचीत कर रहे थे, तो बातचीत इस तरीके से कुछ चली कि आखिर ध्यान के फायदे क्या हैं, ध्यान क्यों करना चाहिए, कुछ इस तरीके के सवाल हैं। तो मैंने कहा कि आप जब लंबे समय तक ध्यान में उतरते हैं और शांत रहते हैं और बाहर की हिलर चलर से प्रभावित नहीं होते और अपनी शांति को लगातार बरकरार रखते हैं, तो एक ही बात होती है कि आपके चित्त के ऊपर इस जगत ने जो कुछ भी लिख दिया है वो इरेज हो जाता है।
और वो सब जब इरेज हो जाता है तब व्यक्ति को अंदर से वो ऊर्जाएं धक्का मारती हैं जिनके कारण उसका जन्म हुआ था। और तब कोई व्यक्ति कह सकता है कि मुझे अपने जीवन के लक्ष्य मिले, फिर वो उस लक्ष्य के तहत चाहे मीरा की तरह नाचता हो, चाहे कृष्ण की तरह महाभारत करा के गीता कहता हो, चाहे buddha की तरह संघ का निर्माण करता हो, चाहे मैं सखा ही आश्रम क्यों ना बनाया हुआ हूं, ये मेरा परिवार, ये मेरे अंदर से निकले हुए संदेश हैं, ये मुझे किसी संसार ने नहीं दिए। तो ध्यान का पहला लाभ यह है कि आपको अपने अंदर के संदेश का पता लग गया। उसके बाद तर्कों का लाभ यह है कि हम अपने संदेश के लिए आगे बढ़ें तो किसी के भी तर्क हमें प्रभावित ना कर सकें, हमारे उस सॉफ्टनेस को ख़त्म ना कर सकें, इसके लिए हमें तर्कों का निर्माण करना पड़ता है। और यही कारण है कि कई बार लोग अंदर की सॉफ्टनेस नहीं देख पाते और लोगों के तर्कों पे पड़ जाते हैं, लोगों को तर्क दिखाई देते हैं। जैसे मैं जो कह रहा हूं, लोग उन तर्कों को देख रहे हैं। ओशो ने इतनी पुस्तकों में जो बात कही, उन्होंने तुम्हें तुम्हारी याद दिलाने के लिए, तुम्हारे अंदर के सॉफ्टनेस को याद दिलाने के लिए बात कही, लेकिन तुमने तर्क देख लिए, तुमने तर्क पकड़ लिए। निश्चित ही तर्क बेहतर हैं, अगर वो तुम्हारे आनंद को बचाने के कार्य कर रहे हैं तो बेहतर हैं, लेकिन तर्कों का निर्माण किसी के आनंद को खराब करने के लिए करना, ये कोई बेहतर कार्य नहीं है। मैंने सदा ही तर्कों का जो इस्तेमाल किया वो अपने आनंद को बचाने के लिए किया। मैं तर्कों का उपयोग किसी को नीचा दिखाने के लिए नहीं करता। हाँ, कभी-कभी अपने डिफेंस में ही मुझे वो भी करना पड़ता है, लेकिन वो अपने डिफेंस में होता है। तो जो लोग पूछे हैं कि तर्क का क्या उपयोग है या तर्क का सत्य से क्या लेना देना है, तो मैं यही कहूँगा कि तर्क एक ऐसा पहरी है जिसको आपने जितने अच्छे तरीके से तैयार किया उतने ही अच्छे तरीके से वो आपकी रक्षा करेगा और आपको उस आनंद की ओर जीने के लिए प्रेरणा देगा जो आपका खुद का है, किसी दूसरे का दिया हुआ नहीं। और निश्चित ही अगर किसी दूसरे का दिया हुआ है तो आपको उस आनंद को बचाने के लिए जो तर्क करने पड़ते हैं वो इतने कमजोर होंगे कि एक अच्छा तर्कशास्त्री उसे गिरा देगा। लेकिन जिस व्यक्ति के अंदर से आनंद की किरण फूटी है, उस व्यक्ति के तर्क किसी दूसरे के गिराने के बस की बात नहीं है। वो व्यक्ति स्वयं ही जिस दिन चाहेगा उस दिन उनको गिरा सकता है, लेकिन वो वक्त तब आता है जब इस जीवन से विदा लेने का वक्त आ चुका होता है। उम्मीद है कि मैं जिन शब्दों में आपको अपनी बात कहा आप तक पहुंची होगी। और अगर आप मित्रों को ये लगे कि बहुत से लोग जो तर्कों में उलझ गए हैं और समझ नहीं पा रहे कि तर्क का उपयोग क्या है, तो निश्चित ही उन तक इस सूचना को, इस वीडियो को पहुंचाएं। प्रणाम।